असलाम लेकूम आज हम बनेंगे अंजीर का मीठा तो इसके लिए लेंगे हम ये हैं अंजीर एक किलो तो इसके लिए कच्छे अंजीर लेंगे हम तो सबसे पहले हम अंजीर को अच्छे से धोलेंगे और धोलेने के बाद में हम इसकी डंडी जो रहती वो निकाल देंगे इस पिर इसको इस तरह से आदे हादे पीसे हम में काट लेंगे. तो सारी अइनजीर को हम इसी तरह से काट के रेडी कर रख लेंगे. यह देखिए। कटे हुए अंजीर बिलकुल रेडी है. शकर लेंगे, हम 500 ग्राम तो एक पैन में डाल देंगे और 500 एमल पादी अब करेंगे अर फ्लेम ओन करेंगे और शकर को अछे से घुला लेंगे पानी के अंदर तो अब ही शकर आच्छे से पकना शुरूप यानि के अच्छे से घुल गई पानी के अंदर अब हम इसके अंदर इड़ करेंगे, अन्जीर राजबेरी कलर इड़ कर लेंगे अब हम medium heat पे पकने के लिए रख देंगे जब तक कि शक्कर अच्छे से थीक ना हो जाए यानि कि शक्कर की जो चाशनी है वो थीक हो जाना अच्छे से यानि कि हलकी से गाड़ी होना ज्यादा गाड़ा ने करना है तो ये देखिए इस तरह की consistency रखेंगे हम मिठे की अब ये अच्छे से गाड़ा हो गया तो अब हम इसके अंदर आट करेंगे एक निम्बू का निकाला हुआ रस निम्बू का रस आट कर लेने के बाद में बस दो मिनट के लिए पका लेंगे और इसके बाद में अब हम flame off कर लेंगे तो ये देखिए दो मिनट तक अच्छे से पका लेने के बाद में अब हम flame off कर लेंगे अंजीर का मिठा सर्प करने के लिए बिलकुल रेडी है और इसको हम थोड़ा सा गानिश कर लेंगे बादाम और पिस्ते से ये देखिए मिठा बिलकुल रेडी है तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइगर के देखिए और अगर रेसिपी अच्छे लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए थैंक्स पर वाचिंग अलाहफेज